यहाँ पे गाइस आज हम बात करने वाले हैं home credit Ujjwal EMI card की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करने की। बिल्कुल आप लोग इसकी लिमिट अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो, वो भी बिल्कुल जेन्युइन तरीके से। आप लोगों को किसी भी स्टोर पे विजिट नहीं करना है, आप लोगों को सिर्फ एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। उस एप्लीकेशन की मदद से इंस्टेंट और काफ़ी आसानी से आप लोग home credit EMI card की लिमिट अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो चलिए गाइस मैं फटाफट से आप लोगों को एप्लीकेशन बताता हूँ, लेकिन आप लोग वीडियो को विदाउट स्किप करे हुए कंटिन्यू देखते रहिए, क्योंकि गाइस इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ, प्लस आप लोगों को एप्लीकेशन कहाँ मिलेगा वो भी बताने वाला हूँ। तो उसके लिए गाइस आप लोग वीडियो को विदाउट स्किप करे हुए कंटिन्यू देखते रहिए। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर सेट करें। तो अभी हम क्या करते हैं गाइस, यहाँ पे सबसे पहले देख सकते हो मेरे इस अकाउंट पे एक EMI card बना हुआ है, जो कि होम क्रेडिट का कार्ड बना हुआ है और इस पर 30,000 रुपये की लिमिट मिली हुई है, जिसको गाइस हम लोग बैंक में ट्रांसफ़र करने वाले हैं और उस एप्लीकेशन की मदद से काफ़ी आसानी से हम इसकी लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र कर भी सकते हैं। तो अगर आप लोगों का कार्ड एक्टिव होता है तभी आप लोग इसकी लिमिट अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर पाते हैं, अदरवाइज़ आपका कार्ड ब्लॉक रहता है तो आप लोग इस कार्ड को यूज नहीं कर सकते, इसकी लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। तो चलिए अभी हम क्या करते हैं, कुछ एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और आप लोगों को बताते हैं कि वो एप्लीकेशन आप लोगों को कहाँ से मिलेगी और कहाँ से डाउनलोड करना है। तो चलिए फटाफट से एप्लीकेशन को ओपन कर सिंपली मैंने एप्लीकेशन को ओपन कर लिया।
कर लेते हैं।
बात करते हैं एप्लीकेशन को डाउनलोड कहाँ से करना है, आप लोगों को ये एप्लीकेशन कहाँ पर मिलेगी। तो सबसे पहले गाइस आप लोगों को इस एप्लीकेशन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। अदरवाइज गाइस आप लोग डायरेक्ट गूगल प्ले स्टोर पे सर्च कर सकते हो, 3.3 के नाम से ये एप्लीकेशन आप लोगों को मिल जाएगी। तो सिंपली गाइस आप लोगों ने उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप लोग 3 डॉट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे, उस पर साइन अप वगैरह और KYC अपनी कंप्लीट कर लोगे, उसके बाद आपको 3+ का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि 3 डॉट प्लस का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि TD plus का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप लोग वहाँ पर क्लिक करके इस वाली एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे, जो कि यहाँ पे देख सकते हो TD plus का ऑप्शन आ रहा है। तो आप लोगों को उस एप्लीकेशन के अंदर इस वाली एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, तो आप लोग सिंपली वहीं से डाउनलोड कर लेना। अदरवाइज गाइस आप लोग उस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं करना चाहते हो तो इस वाली एप्लीकेशन का जो ये वर्जन है इसका लिंक डायरेक्ट मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप लोग उस पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। अब यहाँ पे गाइस आप लोग गेम वगैरह भी प्ले कर सकते हो, लेकिन गाइस यहाँ पे हम जो है अभी कोई भी गेम वगैरह प्ले करने वाले नहीं है। यहाँ पे सिंपली मैं आप लोगों को प्रोसेस बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप लोग home credit EMI card की लिमिट यहाँ पे ऐड करके उसको अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो कोने पे एक वॉलेट का ऑप्शन आ रहा है, तो आपने सिंपली वॉलेट पे क्लिक कर देना है। वॉलेट पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे गाइस ऐड मनी करने के लिए बोल रहा है, जो कि गाइस आप लोग इस एप्लीकेशन पे 1 रुपये से लेके 10,000 रुपये तक का ऐड मनी कर सकते हो, यानी मिनिमम 1 रुपये और मैक्सिमम एक बार में आप 10,000 की ऐड मनी कर सकते हो, इससे ऊपर की ऐड मनी नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली आप लोग जो है अमाउंट एंटर कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग, ठीक है, जितना भी आपको ट्रांसफर करना है। यहाँ पे गाइस आप लोगों को मैक्सिमम जो लिमिट मिलती है वो 10,000 रुपये की ही मिलती है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे पर मंथ 10,000 रुपये ऐड करके उसको अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आपको अमाउंट एंटर करके सिंपली यहाँ ऐड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसके बाद आपने किसी भी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जैसे कि पे यूज डेबिट या क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग, किसी भी ऑप्शन पे आपने सिंपली क्लिक कर देना है। अब किसी भी ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जस्ट यहाँ पे आपने थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद जो भी पेमेंट गेटवे वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे गाइस हमारे सामने जो है पेमेंट गेटवे ओपन हो चुका है, ठीक है। अब इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो एक एरो का आइकन आ रहा है, जो कि हमें यहाँ पे क्लिक करके इसको बैक करना है। तो सिंपली आपने यहाँ पे कोई भी प्रोसेस नहीं करना है, सिंपली यहाँ से आपने बैक कर लेना है इस पर क्लिक करके, ठीक है। जैसे ही आप लोग बैक आ जाते हो उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे गाइस आपने क्या करना है, सिंपली इसको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देख सकते हो आपको एक EMI का ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, सिंपली EMI वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब EMI वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे क्या होगा कि आपके मोबाइल नंबर पे एक OTP भेज दिया जाएगा, अगर आपके कोई कार्ड यहाँ पे सेव होते हैं तो। अदरवाइज आपने क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो स्किप का ऑप्शन आ रहा है, आपने सिंपली स्किप पे क्लिक कर देना है। अब स्किप पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि आपके सामने कितने सारे ऑप्शन आ चुके, जो कि यहाँ पे आप लोग जो है किसी भी बैंक के क्रेडिट कार्ड की लिमिट भी ऐड कर सकते हो, यानी कि क्रेडिट कार्ड से भी ऐड मनी यहाँ पे कर सकते हो। प्लस आप लोग वन कार्ड की लिमिट भी यहाँ पे यूज कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद जो अलरी सैलरी है उसका भी कार्ड जो मिलता है उसकी लिमिट भी यहाँ पे यूज कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कि होम क्रेडिट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि आपका जो भी होम क्रेडिट का कार्ड है वो यहाँ से यूज होने वाला है। यहाँ से आप लोगों को लिमिट अपनी यूज करना है। तो सिंपली अभी आपने क्या करना है, होम क्रेडिट को सेलेक्ट कर लेना है। होम क्रेडिट पे जैसे आप लोग क्लिक करोगे ये सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, आपने सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे मोबाइल नंबर आपका मांगेगा, ठीक है, एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए। जैसा कि मैंने पहले ही आप लोगों को बताया कि आपका जो होम क्रेडिट का कार्ड है वो एक्टिव होना चाहिए। अगर वो कार्ड ब्लॉक होता है तो आप लोग उसको यूज नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या करना है कि अपना जो है मोबाइल नंबर डाल के चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक करके सिंपली अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर लेना। जैसे कि हम यहाँ पे अपने इस वाले मोबाइल नंबर को सिंपली यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे दूसरा मोबाइल नंबर एंटर कर लेता हूँ, ठीक है। जो भी जिस नंबर से मेरी EMI card बना हुआ है वो नंबर मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया। और उसके बाद आपने क्या करना है, सिंपली चेक एलिजिबिलिटी का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद गाइस मेरा जो कार्ड है वो अभी ब्लॉक है, जिसके कारण यहाँ पे देख सकते हो not eligible बताया जा रहा है, ठीक है। अगर आपका कार्ड एलिजिबल होता है, आप लोगों का कार्ड एक्टिव होता है, आपके कार्ड पे कोई लिमिट पड़ी होती है, तो सिंपली इसके बाद आप लोग जैसे ही चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे EMI plan आ जाते हैं, जिस पे गाइस आप लोगों को नो कॉस्ट EMI का भी ऑप्शन मिल जाता है और प्लस अप टू 24 महीने तक का भी ऑप्शन मिल जाता है। यानी कि आप लोग नो कॉस्ट EMI का ऑप्शन लेना चाहो तो आप लोग 3 महीने का ऑप्शन सेलेक्ट करके उसको नो कॉस्ट पे ले सकते हो। अगर आप लोग 6 महीने, 9 महीने, 12 महीने के लिए EMI लेना चाहते हो तो उस पर आप लोगों को इंटरेस्ट देना होगा। EMI plan select करने के बाद गाइस आप लोगों के सामने कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करके यहाँ पे OTP verification को कंप्लीट कर लेंगे। यानी कि जैसे आप लोग EMI plan को सेलेक्ट करेंगे, इनकी टर्म्स को एग्री कर लेंगे, उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर, रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक OTP send करा जाएगा। तो वो OTP simply यहाँ पे फिलअप करके आप लोग सिंपली प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। अब प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी जो ऐड मनी है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगी। यानी कि आपके होम क्रेडिट कार्ड से यहाँ पे अमाउंट काट के यहाँ पे इंस्टेंट ऐड कर दिया जाएगा। ये नहीं कि आपको EMI में अमाउंट मिलेगा, जो भी आप यहाँ पे अमाउंट ऐड करते हो 9,000, 10,000 या 1,000, 5,000, जितना भी अमाउंट आप ऐड करते हो उसको इंस्टेंट यहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा। अभी मेरे कार्ड पे not eligible बताया जा रहा है तो मैं यहाँ पे ऐड मनी नहीं कर सकता, लेकिन आपका जैसे ही यहाँ पे कार्ड एलिजिबल हो जाता है तो आप यहाँ पे EMI plan select करके ऐड मनी कर लेते हो। ऐड मनी करने के बाद गाइस क्या करना है, चलिए मैं वो भी आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे ही आप लोग ऐड मनी कंप्लीट कर लेते हो उसके बाद गाइस आपने बैक आ जाना है, वॉलेट पे आ जाना है, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है कि जो भी आपने ऐड मनी करी उसको बैंक में ट्रांसफ़र करने के लिए गाइस आपको यहाँ पे देख सकते हो कॉइन का एक ऑप्शन शो कर रहा है, ठीक है। तो आपने सिंपली इस कॉइन पे क्लिक कर देना। अब इस कॉइन पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, जो कि गाइस यहाँ पे बता दिया जाएगा कि आपके बोनस कॉइन कितने हैं, टोटल कॉइन कितने हैं और यहाँ पे डॉट कॉइन कितने हैं। जो कि गाइस मैं इस एप्लीकेशन को काफ़ी बार यूज कर चुका हूँ और बिल्कुल जेन्युइन एप्लीकेशन है। तुरंत 10 से 15 मिनट के अंदर आपका जो भी अमाउंट है वो आपके बैंक में ट्रांसफ़र कर देती है। जैसा कि मैं यहाँ पे आपको पासबुक वाला ऑप्शन भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने काफ़ी बार इस एप्लीकेशन को यूज करा। इस एप्लीकेशन की मदद से काफ़ी बार मैंने यहाँ पे जो है कई सारे पे लेटर की, कई सारे कार्ड की लिमिट अपने बैंक में ट्रांसफ़र करा हुआ है। पहले भी देख सकते हो यहाँ पे कितनी सारी मैंने ट्रांजेक्शन यहाँ पे कर रखा है, जो कि इस एप्लीकेशन की मदद से, ठीक है। चलिए अभी हम बात करते हैं कि इसके बाद आपने क्या प्रोसेस करना है। तो यहाँ पे गाइस आपका जो भी अमाउंट है, जो भी डॉट कॉइन आप बाय करेंगे वो यहाँ पे ऐड हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देना कि आपका डायरेक्ट कैश ऐड नहीं होगा, यहाँ पे डॉट कॉइन ऐड होंगे इस वाले सेक्शन पे। अब इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो रिडीम का ऑप्शन आ रहा है। ये जो ऊपर रिडीम का ऑप्शन आ रहा है, अब काफ़ी लोगों के पास ये ऑप्शन ब्लॉक भी आएगा, ये पहले ही मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। यानी कि अगर आपके पास ये रिडीम का ऑप्शन ओपन नहीं होता है तो यहाँ पे देख सकते हो पैन कार्ड को लिंक करने के लिए बोला जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जो है इस बैनर पे क्लिक करके अपने पैन कार्ड को यहाँ पे लिंक कर लोगे, यानी कि वेरीफाई कर लोगे, पैन कार्ड का नंबर वगैरह एंटर करके और नाम, डेट ऑफ बर्थ एंटर करके यहाँ पे अपनी जो है KYC complete कर लोगे, ठीक है। उसके बाद आपका जो है रिडीम वाला ऑप्शन अनलॉक हो जाएगा। अब जैसे रिडीम का ऑप्शन अनलॉक हो जाएगा तो आप लोग सिंपली यहाँ पे क्लिक करके अपना जो भी अमाउंट है उसको रिडीम कर सकते हो। लेकिन गाइस यहाँ पे एक प्रॉब्लम और है, उसको भी आप लोगों को बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा कि अगर आप लोग यहाँ पे बाई चांस 10,000 रुपये की ऐड मनी कर लेते हो तो आप लोग उसको विड्रॉ कितनी बार में कर सकते हो, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो कि यहाँ पे देख सकते हो कि आपको मिनिमम और मैक्सिमम यहाँ पे लिमिट बताई जा रही है कि आप मिनिमम कितने कॉइन विड्रॉ कर सकते हो और मैक्सिमम कितने कॉइन विड्रॉ कर सकते हो। जो कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप मैक्सिमम रिडीमिंग लिमिट है जो पर डे की वो 2000 कॉइन, यानी कि 2000 कॉइन आप रिडीम करोगे। ये 2000 कॉइन 200 रुपये के बनते हैं और 5 रुपये का आपसे चार्ज लिया जाएगा। यानी कि यहाँ पे 2000 कॉइन यानी कि 200 रुपये आप पर डे की लिमिट यहाँ पे बताई जा रही है। लेकिन ऐसा नहीं है, आप लोग यहाँ पे 2000 पर ट्रांजेक्शन लिमिट निकाल सकते हो, यानी कि 2000 कॉइन पर ट्रांजेक्शन यहाँ से अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। जैसे कि 2000 कॉइन की वैल्यू 200 रुपये होती है, ठीक है। तो आप लोग जो है 200 रुपये पर ट्रांजेक्शन यहाँ से निकाल सकते हो। जैसे कि यहाँ पे पर डे की लिमिट बताई जा रही है, लेकिन ऐसा नहीं है, आप पर ट्रांजेक्शन यहाँ पे 200 रुपये अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो, यानी कि 200 रुपये से ज़्यादा आप इस एप्लीकेशन से एक बार में रिडीम नहीं कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे मिनिमम 50 रुपये यानी कि 500 डॉट कॉइन एक बार में रिडीम कर सकते हो। तो यहाँ पे गाइस आपने क्या करना है, जैसे कि आपने 10,000 के या 5,000 के जितने के भी ऐड मनी कर लिया, तो यहाँ पे आपने 2000 डॉट कॉइन करके उसको अपने बैंक में ट्रांसफ़र करना है। यानी कि आप 2000 कॉइन यहाँ पे एंटर करोगे तो उसकी वैल्यू बनती है 200 रुपये। 200 रुपये में गाइस यहाँ पे 5 रुपये प्लेटफॉर्म चार्ज काटा जाएगा, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। यानी कि 5 रुपये प्लेटफॉर्म चार्ज आपसे लिया जाएगा। आप जितनी बार ट्रांजेक्शन करोगे हर बार ये 5 रुपये चार्ज करा जाएगा। जैसा कि मैंने पहले ही बताया था, चार्जेस की बात करें तो 2.5% के चार्जेस ये एप्लीकेशन आप लोगों से चार्ज करती है। आप किसी भी एप्लीकेशन से आप लोग पे लेटर या कार्ड या क्रेडिट कार्ड की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करते हो तो 2 से 2.5% के चार्ज ईजिली दे देते हो। तो ये एप्लीकेशन भी आप लोगों से जो है 2.5% के ही चार्ज करेगी। यहाँ पे आप चाहे एक बार में ट्रांसफ़र करो चाहे दो बार में ट्रांसफ़र करो, ठीक है। यानी कि कम से कम 5 रुपये प्लेटफॉर्म चार्ज आपसे हर ट्रांजेक्शन पे लिया जाएगा। तो आप यहाँ पे क्या करना है कि 2000 डॉट कॉइन पर ट्रांजेक्शन करके यहाँ पे निकाल लेना। अब यहाँ पे पर डे की लिमिट बताई जा रही है, लेकिन इस पर ध्यान नहीं देना आपने। पर ट्रांजेक्शन 2000 कॉइन एंटर करके सिंपली यहाँ पे आप एक दिन में 10, 12, 15, 20 ट्रांजेक्शन तक का कंप्लीट कर सकते हो। यानी जितना अमाउंट है आप उसको एक ही दिन में रिडीम कर सकते हो, लेकिन आप एक बार में 2000 कॉइन से ज़्यादा रिडीम नहीं कर सकते हो, ठीक है। इसका ध्यान देना है। तो आपने यहाँ पे डॉट कॉइन एंटर करके सिंपली रिडीम पे क्लिक कर देना। आप रिडीम पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके मोबाइल नंबर पे एक फिर से OTP भेजा जाएगा, जिस मोबाइल नंबर से ये एप्लीकेशन का अकाउंट बना हुआ है। उसके बाद गाइस आप लोगों के सामने पेमेंट मोड सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें कि आपको बैंक अकाउंट या फिर UPI ID का ऑप्शन मिलेगा, वॉलेट का भी ऑप्शन मिलेगा। तो आपने वॉलेट वगैरह सेलेक्ट नहीं करना है, आप चाहो तो बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर सकते हो या फिर UPI select कर सकते हो। UPI select करने के बाद सिंपली गाइस आप लोग अपनी UPI ID वगैरह एंटर कर दोगे। UPI ID enter करने के बाद सिंपली आप रिडीम पे क्लिक करोगे तो आपका जो कैशबैक रिडीम, वहाँ पे कैशबैक रिडीमिंग बताएगा, ठीक है। वहाँ पे पॉइंट नहीं बताएगा, अमाउंट नहीं बताएगा, कैशबैक रिडीमिंग बताएगा। तो वहाँ पे आपने क्या करना है कि 10 से 15 मिनट वेट करना है, सिर्फ 10 से 15 मिनट। आप जैसे ही रिडीम पे क्लिक कर दोगे वैसे ही आपका जो अमाउंट है वो इन प्रोग्रेस में चला जाएगा और 10 से 15 मिनट के अंदर आपका जो भी अमाउंट आपके बैंक में इंस्टेंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अगर आप लोगों को समझ में नहीं आता, यहाँ पे कोई दिक्कत आ रही, कोई प्रॉब्लम आ रही है और आप लोग चाह रहे हो कि मैं आप लोगों को खुद प्रोसेस करके बताऊँ, यानी कि यहाँ पे होम क्रेडिट कार्ड की लिमिट ऐड करके उसको बैंक में ट्रांसफ़र करके बताऊँ, तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हो। मैं आप लोगों को लाइव वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा, जिस पे कि गाइस मैं आप लोगों को लाइव होम क्रेडिट कार्ड की लिमिट यहाँ पे इस एप्लीकेशन पे ऐड करके उसको अपने बैंक में ट्रांसफ़र करके दिखाऊंगा। जो कि गाइस आप लोग मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। मैं जो भी वीडियो अपलोड करता हूँ, कोई भी वीडियो अपलोड करता हूँ, उस पर विद लाइव प्रूफ के साथ बताता हूँ, चाहे ट्रांजेक्शन से रिलेटिव किसी भी कोई भी वीडियो मैंने अपलोड करी है तो उस पर मैंने आप लोगों को पूरा लाइव प्रूफ दे रखा है कि आपको किस प्रकार से प्रोसेस करना है। लेकिन इस एप्लीकेशन पे अभी मैं आप लोगों को प्रूफ नहीं दे पा रहा हूँ क्योंकि मेरा कार्ड अभी जो है ब्लॉक बताया जा रहा है। क्योंकि अगर आप लोग कमेंट वगैरह कर देते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हो, तो मैं आप लोगों के लिए कोशिश करूँगा कि कोई कार्ड, कोई फ्रेंड का कार्ड ढूंढ के लाऊँ, जिससे कि आप लोगों को लाइव प्रूफ मैं दे पाऊँ कि इस एप्लीकेशन पर कैसे ऐड मनी करके उसकी लिमिट को बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बाकी आप लोग यहाँ पर एक बार ट्राई कर लेंगे, ट्रांजेक्शन करने की कोशिश कर लेंगे। अगर आप लोगों को पैसे की रिक्वायरमेंट है और आप लोग होम क्रेडिट कार्ड की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करना चाह रहे हो और आपका काम हो जाता है, अगर आपकी लिमिट इस एप्लीकेशन की मदद से ट्रांसफ़र हो जाती है तो काफ़ी अच्छी बात है। क्योंकि गाइस मैंने आप लोगों को यहाँ पे पूरा जेन्युइन एप्लीकेशन बताया और वर्किंग एप्लीकेशन बताई। आप लोग 100% इसकी मदद से आप लोग होम क्रेडिट कार्ड की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो।